एमपी में हार के बाद भी कांग्रेस का आलाकमान कमलनाथ पर मेहरबान हुआ है और हो भी क्यों ना, वजह भी तो बड़ी है। जी हां, मध्य प्रदेश में कांग्रेस की हार के बाद ये खबर सामने आई थी कि कमलनाथ पीसीसी चीफ के पद से इस्तीफा देंगे, लेकिन अब इन अटकलों पर विराम लगता नजर आ रहा है। दरअसल मध्य प्रदेश में कांग्रेस की करारी हार के बाद बीते दिनों पार्टी ने एक समीक्षा बैठक बुलाई थी। इस बैठक में पार्टी ने कमलनाथ के कंधों पर एक बड़ी जिम्मेदारी रखी, जिसके बाद कमलनाथ के प्रदेश अध्यक्ष पद को छोड़ने को लेकर चल रही अटकलों पर भी विराम लग गया। जानकारी के मुताबिक कांग्रेस का फोकस अब मध्य प्रदेश में लोकसभा की 29 सीटों पर है और यही वजह है कि राहुल गांधी से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कमलनाथ को एक्सटेंशन दे दिया है, यानी कि उनका कार्यकाल बढ़ा दिया है और हाल फिलहाल कमलनाथ इस्तीफा नहीं देने वाले हैं। बता दें कि कांग्रेस की समीक्षा बैठक के बाद तय किया गया है कि मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव की तैयारी पार्टी कमलनाथ के नेतृत्व में करेगी। इस बार कांग्रेस कमलनाथ के नेतृत्व में चाहेगी कि अधिक से अधिक लोकसभा की सीटें जीती जा सके और केंद्र में इस बार कांग्रेस की सरकार बने। इसी के साथ नेता प्रतिपक्ष की नियुक्ति करने के लिए जल्द ही पर्यवेक्षक नियुक्त किए जाएंगे। बहरहाल अब यह देखना होगा कि क्या कमलनाथ लोकसभा में मध्य प्रदेश से कांग्रेस की नैया पार लगवा पाएंगे। आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, Satya Khabar.
Satya Khabar, सत्य, सटीक, बेबाक।